नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Lt TET 2022 बहुत करीब है और ऐसे में आपको अपनी तैयारियां बहुत अच्छे तरीके से करनी है एंड I hope कि आप सब लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से ये तैयारियां की भी होंगी। आज हमारा इसमें आखिरी ये टेस्ट हम रखे हुए हैं और इसमें देखिए, इससे पहले हमने 50 क्वेश्चंस जो थे, हालांकि बहुत सारे प्रश्न हमने कर लिए थे, इस वाली सीरीज़ का जो ये आखिरी भाग रहेगा। एंड लास्ट टाइम में मैं तो ये कहूँगा आपको कि जो भी चीज़ें आपने पढ़ी हैं अभी तक केवल उनको ही पढ़िए और एक्स्ट्रा कोई भी आपको अब नई चीज़ देखने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। अपनी स्ट्रेंथ पे ही आपको काम करना है। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हो चुकी हैं। हालांकि मैं ये लेक्चर आपके लिए नहीं बना रहा था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ऐसा कहा कि एक बार जो है एक और वीडियो हमें अपलोड कर दी जाए, तो आपके कहने पर ही ये वीडियो यहाँ पर रखी है। इसमें लगभग 60 क्वेश्चंस हम लेकर आए हैं और I hope कि इन 60 प्रश्नों से आपकी कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर हो जाएगी। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की और सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न रखा गया है। देखिए, साकेत में किस उपेक्षित नारी का चरित्र उभारा गया है? तो साकेत जो रचना है देखना, ये मैथिली शरण गुप्त की है और ये राम काव्य से संबंधित है और इसमें जो बताया गया है कि उपेक्षित जो नारी रही है वो कौन सी रही, इसमें सीता रही है, सॉरी उर्मिला रही है। ये आपको याद रखना है, देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, हो सकता है इससे बार इसके बारे में आपको पूछा जाए, क्योंकि उर्मिला को उपेक्षिता इसलिए कहा गया है कि सीता का जिक्र हमें मिल जाता है, राम का मिल जाता है, लक्ष्मण तो सीता के साथ चले गए थे, लेकिन सीता की जो ये उर्मिला की जो पीड़ा थी ये जो हम नहीं, मतलब कोई भी रचनाकार या फिर इस तरीके से इसकी ओर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया कि कहीं ना कहीं ये भी अपने पति से दूर है, ये भी विरह में आ सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ जो है ये इंपॉर्टेंट है देखना, उर्मिला। एंड साथ ही साथ इस पर एक जो लेख लिखा था कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता, ये किसने लिखा था, इसका प्रभाव इस ऊपर रचना, इस रचना के ऊपर रहा था, इस प्रश्न को भी आप एक बार ज़रूर देखें, तो ये किसका रहा है। ठीक है, तो ये है जो महावीर प्रसाद द्विवेदी, उन्होंने लेख लिखा था देखना, उस पर उससे प्रभावित होकर फिर उर्मिला लिखी गई, उर्मिला नहीं सॉरी, जो आपका साकेत है इसको लिखा गया था। साकेत का रचना वर्ष 1931 है, इसको भी आपको याद रखना है। मैथिली शरण गुप्त की कुछ पंक्तियां भी रहेंगी, उन्हें भी आप एक बार जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए, निम्न में से प्रसाद का नाटक कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर जयशंकर प्रसाद का देखिए चंद्रगुप्त नाटक भी इनका रहा है, स्कंदगुप्त भी है एंड ध्रुव स्वामिनी भी है। ध्रुव स्वामिनी इनका आखिरी रहा। एंड जो कुमार कुमारगुप्त का विलासी साम्राज्य दिखाया गया है ये स्कंदगुप्त में रहेगा देखना। चंद्रगुप्त में जो कार्नेलिया का गीत वगैरह जो चीज़ें रहती हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं, तो ये चीज़ें आपने सबके सब ध्यान में रख लेनी है। यहाँ पर जो कोणार्क है देखिए ये क्या है, ये इनका नहीं था। कोणार्क किसका था, जगदीश चंद्र माथुर की रचना रही है, तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर एक बार जरूर देखें। कोणार्क पहला राजा शारदिया, ठीक है, आनंद रघुनंदन एंड रघुकुल रीति, ये बड़े इंपॉर्टेंट इनके नाटक हैं, इन्हें भी आप एक बार जरूर देखें, हो सकता है यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, पौमचर्यु के रचयिता कौन है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये स्वयंभू की रचना है और स्वयंभू से ये अधूरी छूट गई थी और इसको पूरा किसने किया था, इनके जो पुत्र रहे हैं देखना त्रिभुवन, उसने इसको पूरा किया था? ये वाला प्रश्न भी हो सकता है आपको पूछा जाए। इसके अलावा पुष्पदंत की फेमस रचना कौन सी रही है? ये रही है आपकी महापुराण, जिसमें 63 महापुरुषों का जीवन चरित्र मिलता है और इसीलिए इसे तिरसठी महापुरुष गुणालंकार के नाम से भी जाना जाता है। एंड साथ ही साथ स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि और व्यास भी कहा जाता है। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर स्वयंभू से याद रखनी है देखना। और स्वयंभू की एक चीज़ और है कि यहाँ पर ये जो पौमचर्यु नामक रचना रही है, इसमें किसका चरित्र मिलता है आपको? राम का चरित्र चित्रण देखने को मिलता है। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है देखना। एंड साथ ही साथ अगर बात करें पुष्पदंत की, तो पुष्पदंत से आपको एक चीज़ ये भी पूछी जाती है कि इसको हिंदी का पहला कवि किसने माना था? तो शिव सिंह सेंगर ने इसे जो है हिंदी का पहला कवि माना था। जबकि स्वयंभू को किसने माना था? स्वयंभू को माना था हिंदी का जो पहला कवि रामकुमार वर्मा ने। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। देवसेन की श्रावकाचार है, जिसमें 250 छंदों में श्रावक धर्म का वर्णन मिलता है और ये पहली रचना मानी जाती है देखना जो श्रावकाचार रही है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर जगनीक जगनीक की परमाल रासो, जिसे आल्हाखंड के नाम से भी जाना जाता है। इसको हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है देखना, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है यहाँ पर, मुक्तिबोध के काव्य में कौन सा शब्द बार बार प्रयुक्त हुआ है? तो यहाँ पर ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है देखना, इसको आपने जरूर याद रखना है। जैसे यहाँ पर मुक्तिबोध में अंधेरा शब्द जो है ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। एंड साथ ही साथ एक शब्द और आपने इससे याद रखना है, फैंटेसी। फैंटेसी शब्द का इस्तेमाल भी मुक्तिबोध ने ही ज़्यादा किया है। यहाँ पर मुक्तबोध हो गया, इसको ठीक कर लेना आपने, मुक्तिबोध करना है इसको, ठीक है। देखिए कुछ एक जैसे फैंटेसी शब्द हो गया, अंधेरा शब्द हो गया, ये इनके काव्य में ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। कबीर शब्द की अगर हम बात करें, इस शब्द का इस्तेमाल किसने किया? ये किया था आपके दादू दयाल ने। अगर हम जाति शब्द के इस्तेमाल की बात करें तो ये किसने किया था? ये किया था जो आपका ये रैदास रहा उन्होंने। अगर हम बात करें देखिए आपका इसके बाद जैसे मैखाना, साकी, शराब वगैरह वगैरह, इन शब्दों का इस्तेमाल किसने किया सबसे ज़्यादा अपने काव्य में? तो याद रखना है हरिवंश राय बच्चन। ये नाम इंपॉर्टेंट है देखना, इन्हें आप एक बार ज़रूर देखें। नेक्स्ट आता है यहाँ पर अगला प्रश्न है देखिए, निबंध का व्युत्पत्ति परक अर्थ क्या है? तो देखिए सिंपल सा प्रश्न है ये। देखिए जब हम निबंधों के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले मतलब कोई भी हमारे पास एक टॉपिक है देखना, आपको इस तरीके से इसको देखना है। मान लीजिए हम जैसे विद्यार्थी और राजनीति इस पर निबंध लिखने को आता तो हम क्या है सारी चीज़ें इसी को ध्यान में रखते हुए लिखते हैं, तो मतलब बांध के रखते हैं ना, उस अपने टॉपिक के करीब रहना है, उससे दूर नहीं जा सकते हम। तो इसलिए मतलब सिंपल सा यहाँ पर रहेगा बांधना निबंध। निबंध से कई बार पूछी जाती है किस भाषा का शब्द है, तो आपको याद रखना देखना निबंध जो है संस्कृत का शब्द है। एंड निबंध की सबसे इंपॉर्टेंट जो विशेषता मानी जाती है वो कसावट को माना जाता है। ये चीज़ भी आप साथ साथ में याद रखें, इंपॉर्टेंट है देखना आपका ये वाला प्रश्न भी। तीन प्रश्न इससे और भी आपके बन गए, शब्द किसका है एंड इसका अर्थ क्या है, कसावट। ओके चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है यहाँ पर, सूर ही वात्सल्य है, वात्सल्य ही सूर है, यह पंक्ति किस विद्वान की है? तो यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन, जो सूरदास रहे हैं। सूरदास जब अपने अलंकार शास्त्र वगैरह का वर्णन करते हैं तो ऐसा लगता है कि मानो ये जो चीज़ें उनके साथ जोड़कर उनके पीछे खड़ी हैं। कुछ इस तरीके से एक और कथन आता है देखना, उस कथन को भी आपने ज़रूर याद रख लेना है, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपको सूरदास से याद रखना है। कई बार ये वाला प्रश्न भी पूछा जा सकता है देखना, तो थोड़ा सा आपको इसको एक बारी देख लेना है कि वो पंक्ति कौन सी है। सूर के बारे में हो गया, चाहे कबीर के बारे में हो गया, या फिर आपके पास जो अन्य राइटर रहे हैं, देखिए जैसे आपका ये आ, सूर, जायसी, तुलसी और कबीर, ये तीन नाम ऐसे हैं जिनसे आपको ज़रूर प्रश्न पूछा जा सकता है कि इनके बारे में जो विद्वान हैं उनके क्या-क्या मत रहे हैं। ये प्रश्न आपको एक बार ज़रूर देखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सूरदास के जो गुरु हैं वो वल्लभाचार्य रहे एंड इनको पुष्टि मार्ग का जहाज किसने कहा था, ये आचार्य जो गोस्वामी विट्ठलनाथ थे उन्होंने कहा था इसको पुष्टि मार्ग का जहाज। एंड साथ ही साथ जो शुक्ल रहा देखना, उसकी एक और भी पंक्ति आती है जहाँ पर ये कहते हैं कि ये क्या है, वात्सल्य और श्रृंगार का ये कोना कोना झांक आए हैं। ये वाला बड़ी बड़ा इंपॉर्टेंट कथन है इसका। एंड साथ ही साथ उसने कहा था कि सूर की बड़ी भारी विशेषता यह है कि ये नवीन प्रसंगों की उद्भावना करने में ये मतलब प्रतिभा इनमें थी, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना है कि नए नए प्रसंगों की उद्भावना, ठीक है, इस चीज़ को भी अपना अपने याद रखना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो कथन था वो था कि जब ये अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र, हाँ इस तरीके से था ये, तो मानो अलंकार शास्त्र जो है हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रख लेनी है जो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इनके बारे में कही थी बात, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ ध्यान रख लेनी है। इसके अलावा इसके तीन जो ग्रंथ रहे हैं देखना, उनको भी आपने एक बार जरूर देखना है। सुरसराग, सुरसागर, सुर सारावली, साहित्य लहरी, ठीक है। और दृष्टिकूट पदों के लिए जाना जाता है तो साहित्य लहरी जो है इनकी दृष्टिकूट पदों वाली रचना रही है। दृष्टिकूट का मतलब होता है जिसके दोहरे अर्थ हों, वो चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है आपके पास, कौन सा शब्द जो है वो शुद्ध है? तो शुद्ध जो शब्द आता है देखिए वो है कनिष्ठ। सिंपल सा प्रश्न है देखना, जो भी ग्रामर वाले पोर्शन है यहाँ पर बहुत आसान सी चीज़ें हैं। आविर्भाव का विलोम शब्द क्या है? ये तिरोभाव होता है इसका, ठीक है। और आविर्भाव का क्या हो जाएगा? तिरोभाव हो जाएगा। युद्ध क्षेत्र में समास, देखिए विग्रह करना आ जाए तो सिंपली आप इसको ठीक कर सकते हैं। युद्ध क्षेत्र, युद्ध का क्षेत्र, जहां कहीं भी आपको बीच में कारक चिन्ह लगता हुआ नजर आए तो समझ लीजिए वहां पर क्या है, तत्पुरुष समास है। अगर और डीप जाके पूछा जाए तो संबंध तत्पुरुष समास, संबंध में होता है ना संबंध का के की, ठीक है, संबंध में देखिए का के की लगता है तो यहाँ पर युद्ध का क्षेत्र, या फिर आप ऐसे भी इसको कह सकते हैं कि युद्ध के लिए जो क्षेत्र है, ठीक है, तो फिर संप्रदान हो जाएगा इसमें। लेकिन आपको सिंपली ऐसे याद नहीं रखना है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद क्या रखना है यहाँ पर कि तत्पुरुष समास ही इसका आंसर होगा। अंत बुरे का बुरा का अर्थ क्या है? तो देखिए इसका मतलब, सॉरी अर्थ नहीं पूछा है, ये क्या है, यह एक आपका लोकोक्ति है, ठीक है, सिंपल सी चीज़ याद रखनी देखना, लोकोक्ति। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर रहेगा, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए में कौन सा अलंकार है? तो ये आसान सा है, देखिए अनुप्रास, इसको आपको बताने की जरूरत ही क्या है, जहां पर भी वर्णों की आवृत्ति हो रही है। क का उच्चारण स्थान क्या है? तो यहाँ पर देखिए उच्चारण स्थान, वैसे आपने अगर हमारी जो व्याकरण वाली क्लास लगाई होगी तो बहुत सारे लोगों ने वहाँ, हमने यूट्यूब में भी उसको डाला है, तो आप उसको वहाँ से भी देख सकते हैं। उच्चारण स्थान से संबंधित प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है देखना। तो यहाँ पर आपको याद रखना है, देखिए क का जो उच्चारण स्थान है ये कंठ है। इसको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक्स हमने कुछ बताई थी, जिस तरीके से अ को विसर्ग नाम कंठ, इचु यशा नाम तालु, ऋतुलसा नाम दंत, उपुनम ओष्ठ, ठीक है, ऋतुरशनम मूर्धा, इस तरीके से कुछ अलग अलग इसकी हमारी ये ट्रिक्स रहती हैं जो संस्कृत में भी रहती हैं, तो उन्हीं को हमने याद रख लेना है। दंतोष्ठ में कौन कौन सी ध्वनि आती है ये आपको बताना है। जैसे वह ध्वनि आपकी है तो वो दांत और ओष्ठ से रहेगी। एंड नासिक्य जितने भी हमारे पंचम वर्ण हैं, ठीक है, ये हमारे नासिक्य में आ जाएंगे, इनको आपने याद रख लेना है, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछे जाएं कि प्रत्येक वर्ग का अंतिम वर्ण क्या होता है, जो नासिक्य है। एंड साथ ही साथ ये अनुस्वार जो है ये भी आपका नासिक्य ध्वनियों के अंतर्गत ही आता है। तालु में कौन कौन सी आएंगी, ई चू यशा नाम तालु, ई से आपको याद रखना है ई, ई चू से आपको याद रखना है च वर्ग, च छ ज झ, ठीक है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है य, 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 य यज्ञ वाला, ठीक है, एंड श शलगम वाला, वो क्या हो जाएगा, तालु हो जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपने ध्यान रख लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, अक्षी का तद्भव शब्द क्या है? तो अक्षी का होता है सिंपल सा मतलब आंख। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सरताज शब्द में उपसर्ग क्या है? तो यहाँ पर सर देखिए क्या है, यहाँ पर पहले लगा है। उपसर्ग होता है ऐसा शब्दांश जो शब्द से पहले जुड़कर जो है उसके अर्थ में क्या कर देता है, परिवर्तन कर देता है, वही आपका उपसर्ग कहलाता है। नेक्स्ट है उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उज्ज्वल का जो सही संधि विच्छेद होता है देखिए उत प्लस ज्वल, यही इसका सही होगा, ठीक है, उत प्लस जल। ये आपका व्यंजन संधि का एक भेद है देखना, जहां पर भी आपको क्या याद रखना है कि जो आपका त के बाद यदि च छ ज ज, च छ अगर हो तो च लग जाता है, ज झ अगर हो तो ज हो जाता है, और इसीलिए यहाँ पर क्या है उत प्लस ज्वल, उज्ज्वल, ठीक है। कि कुछ नियम है देखिए आपके व्यंजन संधि से संबंधित, तो जहाँ भी हमने त संबंधी कुछ नियम किए हैं तो उस चीज़ को भी आप एक बार ज़रूर देखें, वहाँ से भी हो सकता है आपको प्रश्न पूछा जाए तो एक बार उसको भी आपने देखना है। उज्ज्वल शब्द कैसे लिखा जाएगा, फिर यहाँ पर जो लिखा है देखिए यही इसकी शुद्ध वर्तनी है, और कई बार वर्तनी में भी आपको ये सही करने को आएगा। पेड़ से कई आम गिरे वाक्य में कौन सा कारक है? तो देखिए यहाँ पर कई आम उससे पेड़ से अलग हो रहे हैं, तो अपादान का मतलब होता है जुदाई, ठीक है, अपादान होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर भाववाचक संज्ञा छांटिए, तो बचपन है, गाय है, गंगा है या राम है, तो यहाँ पर भाव है बचपन का, ठीक है। शुद्ध रूप लिखिए, तो यहाँ पर जो शुद्ध रूप है देखिए ये है पृष्ठ। आसान सा प्रश्न है। सार्वनामिक विशेषण इनमें से कौन सा होता है? देखिए सार्वनामिक विशेषण या इसको सांकेतिक विशेषण भी कहते हैं, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। एंड दूसरी चीज़ याद रखना है कि जो संज्ञा से पहले आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे वह घर मेरा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या याद रखना है कि यहाँ पर संकेत कर रहे हैं आप घर का, घर का, ठीक है। तो सिंपल सी बात आपको इस तरीके से याद रखना है कि जैसे वह पुस्तक मेरी है, पुस्तक क्या है यहाँ पर आपको सिंपल सा याद रखना है कि आपका संज्ञा है, एंड उससे पहले हमने क्या जोड़ दिया, सर्वनाम जोड़ दिया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सार्वनामिक विशेषण ही हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कवि शब्द का शुद्ध स्त्रीलिंग क्या है। तो यहाँ पर जो कवि, कवयित्री, ये भी आपको शुद्ध वर्तनी के लिए कई बार पूछा जाता है, देखना दोनों चीज़ें हैं यहाँ पर, कवि का उल्टा पूछ लिया गया या फिर इसको वर्तनी के आधार पर भी आपको पूछा जा सकता है, तो, तो कवयित्री, कवयित्री ये याद रखना है आपको देखना। महाप्राण इनमें से कौन सा है? देखिए प्रत्येक वर्ग का, जैसे हिंदी वर्णमाला में जो आपके वर्ग रहे हैं, इसका जो कौन सा दूसरा चौथा वर्ण रहता है वो क्या रहता है आपका महाप्राण रहता है। तो यहाँ पर देखिए क वर्ग का पहला है, ट वर्ग का पहला है, न जो है पंचम है, लेकिन फ जो है ये आपका द्वितीय वर्ण है, इसलिए यहाँ पर यही क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा महाप्राण। तो अल्पप्राण होते हैं एक तीन पांच, क ग अंग जो लास्ट वाला आता है, ठीक है, इस चीज को याद रखना है। आंशिक शब्द में सही प्रत्यय चुने, तो यहाँ पर तो कुछ भी देखने लायक चीज नहीं थी, इक प्रत्यय इसमें लगा हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सुबोध का उपसर्ग बताइए। तो सु इसमें हो जाएगा आपका उपसर्ग, बोध में सु उपसर्ग लग जाएगा तो बन जाएगा सुबोध। ध्यान मग्न, तो सिंपल सी बात, जो अपने ध्यान में मग्न हो, मैं मग्न, ठीक है, तो यहाँ पर भी आपका तत्पुरुष समास ही हो जाएगा। पुल्लिंग शब्द बताइए, तो इनमें से जो पुल्लिंग शब्द है देखिए वो है हाथ, ठीक है, हाथ। नेक्स्ट आता है राम बड़ा चतुर है, वाक्य में प्रविशेषण क्या है। पहली चीज तो याद रखना है आपको कि प्रविशेषण क्या होता है, मतलब जो विशेषण की विशेषता बतलाए वैसे शब्द ही क्या कहलाते हैं आपके विशे प्रविशेषण कहलाते हैं। जैसे राम चतुर है, चतुराई क्या है उसकी विशेषता है, लेकिन इस विशेषता की भी विशेषता है कि बड़ा ही चतुर है, ठीक है, तो ये बड़ा शब्द इसमें क्या हो जाएगा, ये इसका प्रविशेषण हो जाएगा। मदन सो रहा है मैं कौन सा वाच्य है, तो यहां पर हो जाएगा आपका कर्तृवाच्य, मदन सो रहा है, ठीक है, है ना, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, जहां पर आपका जो कर्ता है वही क्या है, प्रधान है, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखनी है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, वह तुमने खूब कहा, वाक्य में अवयव क्या है। तो अवयव होता है मतलब जिसका कोई भी, जिसमें परिवर्तन ना हो, जब भी हम उसको लिंग वचन के आधार पर उसका परिवर्तन करना चाहें तो वो वैसा का वैसा ही रहता है। तो इसमें वाह जो शब्द है ये क्या होगा, तो ये रहेगा वैसा की वैसा ही, ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर कौन सा चिन्ह है जो यहाँ पर दिया गया है, देखिए ये कौन सा चिन्ह है, तो ये रहेगा आपका देखना सिंपल सा उद्धरण चिन्ह, उद्धरण चिन्ह। तो मान लीजिए किसी की कोटेशन अगर हम रखते हैं या किसी चीज़ को हम बीच में अपनी पंक्ति में कोई खास चीज़ देते हैं तो उसको हम उद्धरण कहते हैं, ये चीज़ याद रखना है। हंस पद किस तरीके से होता है, हंस पद आपको इस तरीका रहेगा, इसी को हम त्रुटि बोधक भी कहते हैं, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है।
त्रुटि बोधक भी हंस पद को ही कहा जाता है। एंड साथ ही साथ योजक, योजक जो छोटी सी इस तरीके से जो आपका हाइफन रहता है, डैश जो होता है देखना वो निर्देशक रहता है। कोष्ठक तो आप सब लोग जानते हैं, कोष्ठक के अलग अलग भेद हैं, अलग अलग तरीके से कोष्ठक लगाए जाते हैं, है ना। कुछ इस तरीके का कोष्ठक भी रहता है, तो ऐसे कुछ रहते हैं, तो वो देख लेने आपने, है ना। हिंदी राजभाषा कब बनी? तो हिंदी राजभाषा उन्नीस सौ उनचास। आसान सा प्रश्न, ये हमेशा पूछे जाने वाला प्रश्न है ये। उत्क्षिप्त व्यंजन कौन सा है? उत्क्षिप्त या फिर इन्हें द्विगुण व्यंजन भी कहा जाता है, ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। हिंदी में द्विगुण व्यंजनों की संख्या जो है वो दो है। कौन कौन से हैं? एक आपका ड है, दूसरा आपका ढ है। ड ढ, जिसमें भी आपकी जिह्वा लुढ़के नीचे की ओर लुढ़क जाती है ऊपर से, वहीं पर आपका क्या रहता है? उत्क्षिप्त व्यंजन या द्विगुण व्यंजन इन्हें कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर, यहाँ पर वैसे तो आपका ये भी होता है और ये भी होता है, दोनों ही है, लेकिन इसमें अंतर ये है कि इसके नीचे नुक्ता लगा होता है। अगर नुक्ता लगा है तो उत्क्षिप्त हो जाएगा, अगर ये नुक्ता यहाँ पर नहीं होगा तो आपको क्या समझना है, तो आपको समझ लेना है कि ये आपका स्पर्श व्यंजन हो जाएगा। ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या है पच्चीस, उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं दो। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर कुछ ध्वनियाँ हैं, देखिए जैसे आपके पास क है, ग है, ज है एंड फ है। ये कैसी हैं? ये हैं आपकी आगत ध्वनियाँ। इनको भी आपने याद रख लेना है, इनको उत्क्षिप्त में नहीं करना है, क्योंकि उत्क्षिप्त में हमने ये वाला नुक्ता युक्त शब्द, नुक्ता युक्त जो वर्ण देखा है वो चीज़ देखी थी, लेकिन नुक्ता तो यहाँ पर भी लगा है, लेकिन ये उर्दू की ऐसी ध्वनियाँ जिनको हिंदी में प्रयुक्त किया गया है। एंड उर्दू को साहिबाना या पादरियाना भाषा भी कहा जाता था। एंड साथ ही साथ याद रखना है कि क ग ज फ इन ध्वनियों की जो वकालत किसने की थी हिंदी में, ये की थी जो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद रहे हैं, उन्होंने इस चीज़ को भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट है यहाँ पर र क्या है, तो र आपका जो आपते हैं जो य र व जो है देखना ये क्या है, ये आपको सिंपल याद रखना है कि अंतस्थ व्यंजन है। ये अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी है, ये चार है। इसमें से य जो रहेगा आपका अर्धस्वर रहेगा, र जो है प्रकंपित है एंड व खैर आपका इसमें ही आ जाएगा अंतस्थ में। ओके, इसको याद रखिए। गिरिधर में कौन सा समास है, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा याद रखना है, इसमें बहुव्रीहि समास है, जिसको गिरी, जिसने गिरी को धारण कर लिया हो, गिरिधर। मेरे तो गिरिधर नागर और ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, मतलब किसके लिए कही थी ये आपको खुद अब देखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर मेरा भाई होशियार है, वाक्य में विधेय क्या है? तो विधेय देखिए वाक्य के दो चीजें होती हैं, मैंने पहले भी आपको बताया था कि मेरा भाई ये क्या है, ये उद्देश्य है। देखना इसमें उद्देश्य होता है जिसके बारे में बताया जाए और विधेय होता है जो उसके बारे में बताया जा रहा है। दो, दो चीजें होती है वाक्य में देखना, एक आपका उद्देश्य और दूसरा आपका विधेय। उद्देश्य रहता है जैसे आपका कर्ता क्या है, उद्देश्य है, है ना, और आगे जो वो चीज़ कर रहा है उसको हम क्या कहते हैं, विधेय कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मेरा भाई क्या हो जाएगा, मेरा भाई जो आपका उद्देश्य है एंड विधेय जो क्या है यहाँ पर होशियार। ठीक है, याद रखना है इस चीज़ को।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए शुद्ध वाक्य कौन सा है। यहां पर लिखा है यहां असली गाय का दूध मिलता है, तो ये नहीं होगा। इसका जो विकल्प नंबर बी है देखिए ये बिल्कुल सही आंसर है, यहाँ गाय का असली दूध मिलता है, ये इसका शुद्ध रूप हो जाएगा। तो शुद्ध वाक्य भी आपको एक आधा जरूर पूछा जाएगा, उसको आपने एक बार जरूर देखना। वाक्य में प्रमुख घटक कौन कौन से होते हैं, तो इसमें दो चीजें रहती है, एक तो कर्ता होना चाहिए और दूसरा उसकी क्रिया, तभी हमें पता चलता है कि वो एक क्या है, संपूर्ण वाक्य है। नेक्स्ट आता है शब्दालंकार के मुख्य कितने भेद हैं, तो यहाँ पर आपको मुख्यतः पूछा गया है देखना। वैसे तो आपको शब्दालंकार के चार भेद याद रखने हैं, लेकिन अगर मुख्य रूप से पूछे जाएं तो फिर आपको यहाँ पर केवल तीन को ही ध्यान में रखना है। ये वाला प्रश्न बहुत ही मतलब कई बार इसमें कंफ्यूजन हो जाता है देखना, कुछ लोग तीन करते हैं, कुछ लोग चार करते हैं, लेकिन आपको फिर भी इसमें कितने याद रखने हैं, इसमें आपको सिंपली यही याद रखने हैं जितने यहाँ पर बताए गए हैं। जो शब्दालंकार के भेद हैं कितने मुख्य रूप से पूछा गया है, तो तीन आपको यहाँ पर याद रख लेना है। इसमें कौन कौन से हो जाएगा, देखिए एक अनुप्रास हो जाएगा, दूसरा आपका यमक हो जाएगा, तीसरा श्लेष, और चौथा अगर पूछा जाता है, मतलब सिंपली अगर देखा जाए, वैसे तो चार मानते हैं कुछ विद्वान, तो वो वक्रोक्ति को रखते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर तीन ही ध्यान रखने हैं मुख्य रूप से, जो आपके अनुप्रास, श्लेष और जो आपका यमक आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अलंकार से ही संबंधित पूछा गया, तो यहाँ भी थोड़ा सा ये विवादास्पद हो सकते हैं ये वाला प्रश्न, क्योंकि अलंकारों की संख्या बहुत ज़्यादा बताई गई है ना, तो यहाँ पर मुख्यतः पूछा गया है ना सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया। देखिए अर्थ अलंकार के कितने भेद हैं, तो ये वैसे तो छः हैं, लेकिन अगर फिर भी देखा जाए तो इसकी संख्या भी बहुत ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो इसको आप एक बार ही अपने बुक वगैरह से कंफर्म कर लें, जो भी आपके पास पुस्तक रहेगी उससे आपने ये कंफर्मेशन देनी है। एंड एक चीज़ और है, अभी आपको वैसे ही प्रश्न करने हैं जैसे आपके पास बुक है, और उन बुक्स में I S B N number अगर लगा है तो उन्हीं बुक्स के आधार पर ही आपको चीज़ें ठीक करनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस रासो ग्रंथ को आलाखंड के नाम से जाना जाता है? तो आलाखंड के नाम से परमाल रासो को जाना जाता है, जो जगनिक की रचना रही है, जिसमें आल्हा उदल नामक दो वीर सरदारों की वीरता का वर्णन भी रहा है। एंड आल्हा जो है उत्तर प्रदेश में गाया जाने वाला एक लोकगीत है जो वर्षा ऋतु में गाया जाता है। खुमान रासो, इसके रचयिता दलपति विजय हैं। हमीर रासो शारंगधर, लेकिन राहुल सांकृत्यायन ने जज्जल को इसका रचनाकार माना है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। लेकिन कुछ लोग जो है जज्जल एंड शारंगधर और जो आपका लक्ष्मीधर, उन सबको मानते हैं कि उन्होंने हमीर रासो की रचना की है। बीसलदेव रासो नरपति नाला की रचना रही है, देखना राजमती और बीसलदेव तृतीय का इसमें वर्णन मिलता है। साथ ही साथ रैदास की पत्नी का नाम क्या था? तो रैदास की पत्नी का नाम था लोना, ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है, है ना। हो सकता है कई बार आपको प्रश्न पूछे जाए तो थोड़ा बहुत आप इसको जरूर याद रखें। नेक्स्ट है यहाँ पर संतन को कहा सीकरी सो काम, आवत जावत पनैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम, किसके यह पंक्ति किसकी है? तो आसान सा प्रश्न है ये वाला भी, ये था कुंभनदास, जब उसको अकबर ने फतेहपुर सीकरी बुलाया था उस पर उन्होंने ये पंक्ति कही थी और इसका जिक्र हमने पहले भी किया हुआ था। तो भक्तिकाल के जो भी प्रमुख प्रमुख नाम है देखना, यहाँ पर सबसे रिलेटेड प्रश्न चीज़ें कुछ रखी गई हैं। एंड मलूक दास की अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ का। सूरदास की एक पंक्ति आती है देखना, उसके बारे में आपने ज़रूर याद रख लेना है।
जैसे मतलब सूरदास की तो वैसे बहुत सारी पंक्तियां लेकिन इनके बारे में जो वल्लभाचार्य ने कहा था कि सूर हवे की घिघियात काही को है, कुछ भगवत लीला गान करो, ये वाली पंक्ति इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट थी, देखना इसको आपने ज़रूर याद रख लेना है जो इनको कही थी। और इसके उपरांत ही ये हिंदी साहित्य के इतने बड़े जो समृद्ध लेखक बने थे, ये चीज़ आपको यहाँ पर इसके बारे में याद रख लेनी है जो वल्लभाचार्य ने कही थी। और ये पुष्टि मार्ग से इनका संबंध था। पुष्टि मार्ग का मतलब क्या होता है, ये चीज़ भी कई बार आपको पूछी जा सकती है, तो इसको आपने सिंपली याद रखना है कि पुष्टि मार्ग का मतलब सिंपल सा रहता है, भगवत अनुग्रह है। जब भगवान जो है प्रसन्नचित होकर आपके ऊपर जो अपनी कृपा दृष्टि बरसा बरसाता है तो उसी को ही हम क्या कहते हैं, आपका ये आ, क्या रहेगा, आपका पुष्टि मार्ग रहेगा। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास यहाँ पर देखिए, रामचंद्रिका के विभिन्न सर्गों को केशवदास केशवदास ने क्या नाम दिया है। तो पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो रामचंद्रिका रही ये किसकी रचना है, केशवदास की रचना रही है। किससे संबंधित है, रामकाव्य से संबंधित है और इसकी रचना महज एक रात में की गई थी। एंड किसकी प्रतिस्पर्धा में, रामचरितमानस की प्रतिस्पर्धा में इसने इसको लिखा था। दूसरी चीज आती है, देखिए यहाँ पर ये कह रहा है कि जो इसमें अध्याय रखे गए हैं उनको क्या नाम दिया गया है, तो ये प्रकाश शीर्षक से रखे गए हैं। समय किसका आता है, समय खुमान सॉरी जो आपका पृथ्वीराज रासो है, ठीक है, पृथ्वीराज रासो जो है ये समय में लिखा गया है। एंड प्रकाश में रामचंद्रिका हो गई, सर्गों में कामायनी हो गया, ठीक है, कामायनी जो है सर्गों में रचित है। एंड अध्याय, खैर ये तो किसी भी पुस्तक में आपको मिल जाते हैं, ये चीज़ याद रखनी है। देखना प्रकाश रामचंद्रिका में क्या है, प्रकाश रखे गए हैं, और शुक्ल ने क्या रखा, प्रकरण, ठीक है। केशवदास की रामचंद्रिका पर किस रचना का प्रभाव है, ये वाला प्रश्न देखिए, रामचंद्रिका से दो प्रश्न पूछे गए हैं केशवदास से, ठीक है। तो ये रामचंद्रिका पर जो रचनाएं रही, वाल्मीकि रामायण का भी रहा, हनुमान नाटक का भी रहा और प्रसन्न राघव, इन सभी रचनाओं का प्रभाव जो है केशवदास की रचना में देखने को मिलता है। केशवदास को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा था, कठिन काव्य का प्रेत कहा था, ठीक है, ये चीज ध्यान रख लेनी है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है कि इसकी रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर भी कहा जाता है, जो डॉक्टर ये सॉरी रामस्वरूप चतुर्वेदी ने इसको कहा था, वो प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इन्हें कोर्ट का कवि भी कहा जाता है, तो कोर्ट का कवि विजयपाल सिंह ने कहा था इन्हें, ये चीज़ भी याद रखनी है। एंड रामचंद्रिका को फुटकल कविताओं का संग्रह किसने कहा था, ये कहा था डॉक्टर पीतम्बर दत्त बड़थवाल ने, ये नाम भी महत्वपूर्ण है देखना, उसको भी आप एक बार जरूर पढ़ के जाएं। और केशवदास का संबंध जो है ये निम्बार्क संप्रदाय से थे। दूसरी चीज़ याद रखनी है कि जो ये आ, क्या नाम था उनका जिसके ये आश्रय में रहे, ठीक है, इंद्र, ठीक है, तो इंद्रजीत, उसका भी आपको जरूर ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पर, पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है। तो बोलियों से संबंधित प्रश्न भी आपको एक आधा जरूर पूछा जाता है देखना। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन आती हैं, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, और ब्रज जो है इसके अंतर्गत नहीं आती, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ब्रज हो जाएगा। ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ब्रज किसके अंतर्गत आती है, ये आती है आपकी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, हरियाणवी, खड़ी बोली और एक और आती है आपकी आपका ब्रज बुंदेली कन्नौजी, हरियाणवी, खड़ी बोली एंड दक्षिणी, ठीक है, इनको आपने यहाँ पर याद रख लेना है। देखना जो आपकी इसके अंतर्गत आएंगी आपका जो पश्चिमी हिंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पारिभाषिक शब्दों का अर्थ किस शब्द शक्ति के आधार पर लिया जाता है। देखिए पारिभाषिक शब्द का मतलब सिंपल सा अर्थ, जिसका सीधा अर्थ निकले, ठीक है, वही आपको याद रखना है। तो वो रहती है आपकी अभिधा शब्द शक्ति। तो पारिभाषिकता में क्या चीज़ रहेगी, सेम वही चीज़ रहती है ना, ऐसा तो नहीं होगा कि ये देखना जैसे हम वाक्य वगैरह में देखते हैं, सॉरी साहित्य में देखते हैं कि वहाँ पे उसके गूढ़ अर्थ भी रहते हैं कुछ, तो वो इस लक्षण और व्यंजना में आते हैं, तो ऐसा चीज़ आपको नहीं रखनी है। लेकिन आपको सिंपली याद रखना है कि जहाँ पर स्पष्ट सांकेतिक अर्थ, सीधा मतलब निकले, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है अभिधा। तो पारिभाषिक शब्दों का अर्थ सिंपल किस में रहता है, अभिधा शब्द शक्ति के अंतर्गत रहता है। तो शब्द शक्ति ये हमेशा ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं देखना शब्द शक्तियों से, तो ये चीज़ आपने एक बार जरूर देखनी है। शब्द शिल्पी की संज्ञा निम्न में से किसे दी गई है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि सुमित्रा नंदन पंत जो रहे हैं छायावादी कवि, इन्हें ही शब्द शिल्पी कहा जाता है हिंदी साहित्य में, ठीक है। प्रसाद को झारखंडी कहा जाता है, निराला को महाप्राण के नाम से जाना जाता है, एंड बालकृष्ण शर्मा इन्हें तो नवीन के नाम से ही जाना जाता है। और इनकी विप्लव गायन बड़ी प्रसिद्ध रचना रही है, देखना कि कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, एक ही लोर इधर से आए, एक ही लोर उधर से आए, ये वाली पंक्ति इनकी बड़ी महत्वपूर्ण इनकी कविता रही है, देखना विप्लव गायन, ठीक है, इसको ध्यान रखना है आपको। ओके, इसके अलावा और भी चीज़ें हैं, जैसे निराला को छायावाद का रुद्र भी कहा जाता है, वो जो औदात्य का विद्रोह का कवि भी कहा जाता है, तृप्ति का कवि भी नहीं कहा जाता है, ठीक है, तो बड़ी इंपॉर्टेंट नाम है निराला का, ठीक है। पंत से आपको याद रखना है कि संवेदनशील इंद्रिय बोध का कवि भी इन्हें कहा जाता है, प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है, ठीक है, एंड अप्सरा लोक का कवि भी इन्हें कहा जाता है। रावण आर्य अनुज, रावण आर्य अनुज, रावण के अरि का अनुज, मतलब रावण को मानने वाला जो था उसके आ, उसका छोटा भाई, ठीक है, तो ये रहेगा आपका पंत, सुमित्रा नंदन पंत। नेक्स्ट आता है यहाँ पर टके की चटाई नौ टका विदाई, इसका क्या मतलब है? तो ये लोकोक्ति है, देखिए यहाँ पर इसका मतलब होता है कि जो लाभ से ज़्यादा हानि, ठीक है, लाभ से ज़्यादा हानि होना ही क्या होता है, टके की चटाई नौ टका विदाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसके बाद है भिखारिणी उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये वाला प्रश्न आसान सा प्रश्न है, सीधा प्रश्न पूछा गया देखना। तो विशंभरनाथ शर्मा कौशिक, माँ भी इनका एक उपन्यास रहा, देखिए भिखारिणी भी रहा, ये भी इंपॉर्टेंट है देखना। वृंदावन लाल वर्मा ये इंपॉर्टेंट उपन्यासकार है, झांसी की रानी वगैरह एंड जो मृगनयन, ये इसके बड़ी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। एंड वृंदावन लाल वर्मा को आपको याद रखना है कि किस तरीके का ये उपन्यासकार रहा है, ये रहा है आपका ऐतिहासिक उपन्यासकारों की श्रेणी में। जबकि चतुरसेन शास्त्री, इनसे भी आपको याद रखना है, व्यक्तिवादी भी के अंतर्गत भी ये आते हैं एंड प्रकृतिवादी के अंतर्गत भी आएंगे। साथ ही साथ आपको याद रखना है इनकी जो बहुत सारी रचनाएं हैं, अमर अभिलाषा वगैरह वगैरह, वैशाली की नगरवधु इत्यादि, उनको आपने एक बार जरूर देखना है। पांडे बेचन शर्मा उग्र, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यासकार रहे हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, बिहारी किस काल के कवि हैं? तो आपको सिंपल सा याद रखना है रीतिकाल, इसमें तो था ही नहीं कुछ भी।
और रीतिकाल में भी अगर पूछा जाए कि किस धारा के कवि हैं तो यहाँ पर याद रखना है रीति सिद्ध काव्य धारा के अंतर्गत ये आते हैं। एक ही इनकी रचना रही बिहारी सतसई, जिसमें 719 दोहे थे। ये प्रश्न भी आपको कई बार पूछा गया है, देखना इसको याद रख लेना है। पहली टीका किसने लिखी थी? ये लिखी थी कृष्णलाल कवि ने। कृष्णलाल की टीका शीर्षक से सर्वप्रमुख जो टीका थी वो थी बिहारी सतसई की टीका बिहारी रत्नाकर के नाम से जगन्नाथ दास रत्नाकर ने 1921 में खड़ी बोली हिंदी में लिखी थी उसको, ठीक है। नेक्स्ट आता है श्रद्धा मनु ईड़ा किस महाकाव्य के पात्र हैं? तो श्रद्धा मनु और ईड़ा ये जो रहे हैं देखिए ये कामायनी के पात्र हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रख लेनी है। पिछले कल शायद मुझसे एक प्रश्न गलती से आपको गलत बता दिया गया था, जो उत्साह आपका निबंध है देखना वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है, उसको आपने करेक्ट कर लेना है। मैंने गलती से वो सरदार पूर्ण सिंह का बता दिया था। सरदार पूर्ण सिंह का जो था वो था सच्ची वीरता, ठीक है, उसको आपने याद रखना है। उत्साह किसका रहेगा? उत्साह जो है शुक्ल का था, ठीक है। शायद कमेंट सेक्शन में किसी ने बताया भी था तो बहुत अच्छी बात है। मैंने पहले भी कहा था कि कुछ चीज़ें हो सकती हैं जल्दी जल्दी ऊपर नीचे हो जाएं तो उनको आपने करेक्ट करते रहना है। तो ये चीज़ अभी मेरे ध्यान में थी, हालांकि मैं अभी भी भूल गया था, एकदम से मेरे माइंड में ये चीज़ स्ट्राइक हो गई, ठीक है। तो इसको आपने देख लेना कि उत्साह जो है ये किसका रहेगा, जो आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये निबंध है जो इनके चिंतामणि भाग एक में संकलित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। सरोज स्मृति में निराला का सरोज से क्या संबंध है? तो ये तो आसान सा प्रश्न था कि ये इनकी पुत्री है। एंड भूषण का असली नाम क्या था? तो भूषण का असली नाम था घनश्याम। ये भी आपको याद रख लेना है, देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाकार है भूषण। ये भी रीतिबद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले रीतिकाल के कवि हैं और ये रीतिकाल के एकमात्र राष्ट्रीय कवि भी कहे जाते हैं। ये चीज़ आपने याद रख लेनी है। और ये घनश्याम नाम इसका किसने बताया था? ये जो आपके विश्वनाथ प्रसाद मिश्र थे उन्होंने ये चीज़ बताई है। महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की क्या कहा जाता है? मीरा कहा जाता है। सिंपल सी बात याद रखना है, मीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए यहाँ पर, कबीर किस धारा के श्रेष्ठतम कवि थे? तो कबीर थे निर्गुण काव्य धारा के। निर्गुण के अंतर्गत भी कौन सी धारा आती है? संत काव्य धारा भी इसे कहा जाता है, इसको भी आपने याद रखना है। एक थी निर्गुण ज्ञानाश्रयी और एक थी निर्गुण प्रेमाश्रयी। तो निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा के अंतर्गत आते हैं कबीर, इस चीज़ को आपने ध्यान रख लेना है। सगुण काव्यधारा के अंतर्गत राम और जो सॉरी जो तुलसी एंड जो आपका दूसरा नाम आता है इसमें देखिए तुलसी और सूरदास का। एंड सूफी काव्यधारा का जो सबसे प्रमुख कवि है वो कौन आएगा? ये आएगा जो आपके मलिक मोहम्मद जायसी जी रहे। रीति मुक्त काव्यधारा के प्रसिद्ध कवि कौन है? ये हैं घनानंद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बीसलदेव रासो किसकी रचना है? तो बीसलदेव रासो ये भी हमने ऊपर भी देखा, नरपति नालह की रचना रहेगी बीसलदेव रासो। जगनी की परमाल रासो, चंदवरदाई, पृथ्वीराज रासो एंड शारंगधर, अभी आपको बता दिया हमीर रासो। कंकाल किसका उपन्यास है? तो कंकाल जो उपन्यास है देखिए ये है जो आपके रचनाकार यहाँ पर हुए हैं जयशंकर प्रसाद। इनका पहला उपन्यास है कंकाल, दूसरा था तितली और तीसरा और अधूरा जो इनसे छूट गया था वो था इरावती, ठीक है, इसको भी आपने याद रख लेना है।
सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनके जो उपन्यास रहे हैं देखना, अप्सरा, अलका, निरुपमा, प्रभावती, इस तरीके के कुछ एक इनके उपन्यास रहे हैं, तो इन्हें भी आप एक बार ज़रूर देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है ये वाला भी, ठीक है। राही मासूम रज़ा, आधा गांव, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट उपन्यास है देखना। नेक्स्ट आता है निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे न हिये को सूल, अंग्रेजी पढ़ के जद भी होत गुण प्रवीण, निज भाषा ज्ञान के रहत हीन के हीन। ये वाली पंक्ति किसकी है? तो ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रसिद्ध पंक्ति जो भारत दुर्दशा से ली गई है, ठीक है। इसको आपने याद रख लेना, देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाली पंक्ति, इनकी याद रखनी पड़ेगी आपको, ये वाली इनकी महत्वपूर्ण कविता। ओके, फिर यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी, इनसे भी आता है देखना, जहाँ पर ये कहते हैं कि जो आपकी भारतवर्ष को लेकर के ही इनकी एक पंक्ति आती है कि ये यहाँ का सिरमौर है, एंड साथ ही साथ इसने सचमुच भारत भाग्य क्या था वो बैलराज महाराज, इस तरीके की पंक्ति है महावीर प्रसाद द्विवेदी की, उसको देखिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की मतलब इस तरीके की काव्यात्मक पंक्तियां नहीं है, लेकिन दूसरी पंक्तियां भी इसकी आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएंगी। हजारी प्रसाद द्विवेदी, तो इन्होंने भी साहित्य के बारे में कुछ चीज़ें कही हैं, लेकिन वो इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि ये कहते थे कि मैं साहित्य को मानव की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ, वो वाली प्रसिद्ध इनकी पंक्ति रही है। एंड नेक्स्ट आता है देखिए संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो ये जो रचना रहेगी ये रहेगी रामधारी सिंह दिनकर की, बहुत ही प्रसिद्ध रचना है देखना संस्कृति के चार अध्याय, इसको आपने जरूर याद रखना है। डॉक्टर नगेंद्र की प्रसिद्ध जो रचना है देखिए वो रहेगा आस्था के चरण, ये भी इंपॉर्टेंट है देखना। रामकुमार वर्मा हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, जो इतिहास पर इनका ग्रंथ रहा, बाकी दूसरी कविताएं वगैरह इनकी इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी एक निबंधकार भले ही रहे हैं, लेकिन इनसे आपको याद रखना है कि इनकी जो इंपॉर्टेंट निबंधात्मक कृतियाँ रही हैं, ललित निबंधकार ये रहे हैं, ठीक है, वो मैंने पीछे भी आपको बता दिए, तो उनको एक बार आपने जरूर देखना है। यहाँ पर है देखिए अगला प्रश्न, अमृत राय द्वारा लिखित प्रेमचंद की जी, जावनी हो गया यहाँ पर, इसको ठीक कीजिए आप, जीवनी पर आधारित रचना का नाम क्या है? तो ये था कलम का सिपाही, ठीक है। प्रेमचंद ने सिपाही शीर्षक से लिखी थी। प्रेमचंद घर में किसने लिखा? शिवरानी देवी ने लिखा। कलम का मजदूर किसने लिखा था? ये लिखा था मदन गोपाल ने। ध्यान रखना है देखना, सबसे इंपॉर्टेंट ये रही हैं जीवनियों। जाग तुझको दूर है जाना किसकी कविता है? तो ये जो कविता थी ये थी महादेवी वर्मा की कविता, जाग तुझको दूर है जाना पंक्ति। एंड एक और आती है देखना, बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में तू बो रही ताराघट उषा नागरी, ये वाली किसकी है ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए, ठीक है। यहाँ पर नरेंद्र शर्मा देखना, ये हरिवंश राय बच्चन से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, जो हालावाद के प्रवर्तक रहे हैं हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। उनसे सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन से? नरेंद्र शर्मा। इनकी जो पलाश बन वगैरह रही हैं, प्रभात फेरी वगैरह वगैरह, है ना, वो इनकी प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं, उनको भी आप ज़रूर याद रखें। इसके अलावा रक्तचंदन, रक्तचंदन से देखना नरेंद्र शर्मा ने एक काव्य संग्रह लिखा था, लेकिन यहाँ पर एकांकी पूछा है, तो एकांकी से आपको याद रखना है कि एकांकी ये किसका था, ये था विष्णु प्रभाकर का, ठीक है। इससे आपको ये चीज़ याद रख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, रसखान किस भाषा के कवि हैं? तो रसखान जो थे वो थे आपके ब्रजभाषा के कवि, सिंपल सा प्रश्न है, ज़्यादा मुश्किल ये नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न आता, हाँ रसखान से संबंधित एक और चीज़ है देखना, ये जो रसखान और मीरा रहे हैं, इन दोनों से आपको याद रखना है कि ये किसी भी संप्रदाय में नहीं रहे, और जितने भी कृष्ण कवि हैं वो भले जरूर किसी न किसी संप्रदाय में थे, लेकिन इन्होंने स्वयं को स्वतंत्र रखा और इसलिए इन्हें कहा जाता है कि ये संप्रदाय निरपेक्ष कवियों के अंतर्गत आते हैं, रसखान और मीरा। ध्यान रखना है इनके बारे में, ये वाला प्रश्न बहुत ही जरूरी है। नेक्स्ट आता है कि मीरा की भक्ति किस प्रकार की है, तो मीरा की जो भक्ति रही देखिए ये रही माधुर्य भाव की भक्ति, जहां पर ईश्वर को हम अपने पति या प्रेमी के रूप में देखते हैं। और इसने कहा भी था कि जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, ठीक है, इसलिए ये ध्यान रखना है, ठीक है। दास्य भाव की भक्ति थी तुलसीदास की, देखना वो चीज़ भी याद रखनी है। एंड सख्य भाव की भक्ति जो है इसमें आपका I think Vallabhacharya, लेकिन अभी मैं इसमें एग्जैक्ट नहीं कह सकता, लेकिन आपने एक बार जरूर देखना है कि किसकी रही है। बिहारी के दोहे रस के छींटे हैं, यह किसने कहा था? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा था, देखना कि बिहारी के दोहे जो हैं वो रस के छींटे हैं, ठीक है। विशिष्टाद्वैतवाद सिद्धांत से किसका संबंध रहा है? तो यहां से आपको सिंपल याद रखना है, देखना रामानुजाचार्य। तो इसको याद रखने की ट्रिक क्या है, सिंपल सी, श्री राम विशिष्ट पुरुष हैं, श्री राम विशिष्ट पुरुष हैं। श्री से श्री संप्रदाय, अगर इससे प्रश्न आपको ऐसे भी पूछा जाए कि किस संप्रदाय का सिद्धांत जो है विशिष्टाद्वैतवाद है, तो संप्रदाय इसमें क्या आ जाएगा, श्री आ जाएगा। राम से क्या आ जाएगा, रामानुजाचार्य इसके प्रवर्तक हो जाएंगे। एंड साथ ही साथ आपका विशिष्ट से याद रखना है विशिष्टाद्वैतवाद, ठीक है। वैसे ही मध्वाचार्य का, इनमें आपका जो द्वैतवाद सिद्धांत आ जाएगा, ठीक है, याद रखना है आपको मध्वाचार्य का क्या है, द्वैतवाद है। एंड ये जो आपका किस संप्रदाय के अंतर्गत आता है, ब्रह्म संप्रदाय के अंतर्गत। वल्लभाचार्य शुद्धाद्वैतवाद, ठीक है, शुद्धाद्वैतवाद, ठीक है। एंड वल्लभाचार्य ये वल्लभ संप्रदाय, सिंपल सी बात यही आपको याद रख लेनी है, है ना। फिर आता है इसके बाद आता आपका निम्बार्काचार्य, निम्बार्क संप्रदाय के अंतर्गत ये आते हैं, है ना। एंड साथ ही साथ वल्लभाचार्य से आपको एक चीज़ और भी याद रखनी है कि रुद्र संप्रदाय के अंतर्गत ये रहेंगे। निम्बार्क संप्रदाय, निम्बार्काचार्य इसके प्रवर्तक रहे और द्वैताद्वैतवाद इनका संबंध रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बहुत दिनों के बाद किसकी कविता है? तो ये जो कविता थी ये थी नागार्जुन की कविता, इसको भी आप एक बार जरूर याद रखें। नागार्जुन की अन्य जो कविताएं रही हैं देखिए वो कौन-कौन सी थी, जैसे इनकी पहली दंतुरित मुस्कान आता है, एक प्रेत का बयान आता है, एक इनकी कालिदास आती है, मेघदूत आती है, अकाल और उसके बाद की कविता है देखना, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट इनकी कविता रही है, उसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखें। हरिजन गाथा बहुत ही प्रसिद्ध रचना है इनकी, उसको भी आपको ज़रूर देखना है। और इनकी एक पंक्ति आती है देखना, आओ हम ढोएं पाल की, यही हुई है राय जवाहर लाल की, ठीक है। ये वाली भी इनकी एक बड़ी इंपॉर्टेंट जैसी पंक्ति रही है, उसको भी आपने ज़रूर देखना, जो व्यंग्यात्मक इनकी कविता रही है, आओ रानी हम ढोएं पालकी, ठीक है। जयशंकर प्रसाद, इनकी तो बहुत सारी रचनाएं हैं वैसे, उन सबको आप थोड़ा बहुत देख लीजिए कि कौन कौन सी हैं। प्रसिद्ध लंबी कविताएं, पेशोला की प्रतिध्वनि, शमशेर की जो श, का क्या था वो, शस्त्र समर्पण, शेरशाह का शस्त्र समर्पण, पिशोला की प्रतिध्वनि इत्यादि इत्यादि, प्रलय की छाया, है ना, ये इनकी लंबी कविताएं रही हैं, इनको आप एक बार ज़रूर देखें। एंड केदारनाथ सिंह, ये मैंने कल भी आपको बता दी थी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना एंड इनकी काठ की घंटियाँ, ठीक है, खूंटियों पर टंगे लोग, गर्म हवाएं इत्यादि। कुआनो नदी बड़ी प्रसिद्ध रचना है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की, उसको भी आपने ज़रूर याद रख लेना है, ठीक है। चलिए, कॉफ़ी हाउस में एक मेलोड्रामा, आई थिंक ये वाली इनकी कविता रही है बड़ी प्रसिद्ध, जो आपका सर्वेश्वर दयाल सक्सेना रहे हैं, ठीक है। तो ये थे आज के 115 प्रश्न, 115 नहीं थे इसमें, मतलब हमने किया था 50 के बाद, तो आप ये मान के चलिए कि लगभग 65 से ज़्यादा प्रश्नों को हमने यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश की है और इन प्रश्नों में लगभग लगभग इतने ही प्रश्न आपके और बनने चाहिए, और हालांकि इससे ज़्यादा बनने चाहिए जो मैंने चीज़ें आपको बताई हैं। तो आप सब लोगों को एक बार फिर से all the very best and I hope कि आप सब लोगों का एग्ज़ाम अच्छे से हो जाएगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट देने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध हैं। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।